Hello friends, आज मैं आपको 2017 की VIP एक Korean movie explain करने वाला हो ये एक बहुत ही खतरनाक serial killer की story है जिसे बकडने के लिए अलग-अलग government काम कर रही होती है इस movie में बहुत ही अलग-अलग और अजीब चीज़े unfold होती रहती है इस movie में जैसा violence है उस तरह का violence आपने कभी भी नहीं देखा होगा तो चलिए इस खतरनाक thriller story को एक्समे करना start करते है movie start होती है और हमें agent park दिखाया जाता है आज ये airport पर उतरता है और होंग-कॉंग आयो हुआ है इसके बाद ये एक American agent के पास जाता है जिसका नाम होता है Paul Paul को इससे एक काम होता है Paul इससे एक building दिखाता है ये कहता है उपर जाकर तुम्हें उस आदमी को लेकर आना है ये जो आदमी है ये हमारा serial killer है इसका नाम होता है किम पार्क को सबको सबोर्ट वगरा दिया जाता है CCTV कैमेरे जोगर सब बन करने वाले होते है पाका काम होता है कि अंदर जाए सब लोग को मार कर किम को वापस लेकर आए अब हमें फ्लैश बैक दिखा जाता है और पास साल पहले हम नौर्थ कोरिया में पहुच चुके है नौर्थ कोरिया में हम देखते हैं कि एक लेड़ की स्कूल जा रही है फूलों से खेलते हुए, मुस्कूराते हुए ये लेड़ की अपनी स्कूल जा रही है तभी एक गाड़ी इसके पास आती है और इसी गाड़े में हमारा serial killer यानि की कीम है इस गाड़े में कीम के भी लोग होते है और इसे ही उठा कर लेकर जाते है इसके बाद हमें story में और एक police officer इंट्रिजूस कराया जाता है इसका नाम होता है Chan Chan crime scene पर बहुचता है तो वहाँ बहुत सारे murder हो चुकी होते है इस family की सब photo जगरा देखता है तो उसे बहुत ही बुरा लगता है Chan अब figure out कर लेता है कि ये जो काम किया गया है ये कीम नहीं किया है कीम एक serial killer है और पहले भी इस तरह के case उसने देखे है Chan फिर अपने superior के पास आता है ये जो case हुई थी इसके बारे में अपने superior को कहता है उसका superior उससे कहता है कि इस case को तुमें drop कर देना है इसका superior कोई भी action लेने वाला नहीं होता Chan इस पर बहुत ही जीड़ गया होता है एक्चुल में ये जो serial killer है यानि की कीम इसके father Korea के king है यानि कि इसे कोई भी हाथ नहीं लगा सकता Chan investigation कर सकता है और कुछ गड़बड कर सकता है यसे वज़े से इसकी अब बदली करा देते है जिस लड़की को कीम और उसके साथ ही उठा कर गए थे वो उसका रेप करते है इसे बहुत इंजोर करते है और फिर कीम आता है उसे तड़पा तड़पा कर मार देता है इस लड़की को इन्होंने मार कर पानी में डाल दिया था ये बोड़ी बहते वे थे नौर्ड कोरिया तक आ चुकी है अब इस इन्वेस्टिकेशन में हमारा और एक नया में कैरिक्टर इसका नाम होता है पार्क ये इंटरूद्यूस होता है पार्क इस इन्वेस्टिकेशन का head होता है पार्क crime scene पर जाता है यह देख लेता है कि यह serial killer का ही काम था इसका मतलब है किम ने साउथ कोरिया में भी बहुत सारे मर्डर किये है पुलिस बहुत ही किम से परिशान है पार को उसके सुपरियर बुला थे पाउग जो है यह बहुत ही डेंजरस पुलिस ओफिसर है ये क्रिमिनल को पकड़ने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है इसे legality, non-legality इसके बारे में कुछ भी फरक नहीं पड़ता जब तक क्रिमिनल पकड़ा जा रहा है इसे सब कुछ ठीक लगता है अब पार का सुपिरियर कहता है कि जल से जल इस किम को तुम पकड़ लो पार किसी भी हद तक जा सकता है पर उसके सुपिरियर उसे कहते है कि जादा कुछ तुम ट्रबल में आ जाओ, ऐसा कुछ भी मत करो इसके बाद एक महना गुजर जाता है और इसके सुपिरियर ने सुसाइड कर ली है यह हमें दिखता है, पार को बहुत ही बुरा लगता है अपने सुपिरियर के ओफिस में जो सब चीजे थी यह सब वो पैक कर रहे होते है सिरियल किलर के रिगार्डी, जो भी इसके सुपिरियर को नोट्स मिली थी यह सरब पाक रख लेता है पाक को उसका फॉरेंसिक का डॉक्टर बुलाता है जिस विक्टिम की बॉड़ी इने मिली थी उस विक्टिम के अंदर इने एक DNA सैंपल मिला है अब इनके बास DNA सैंपल है तो कादिल को पकड़ना बहुत ही आसान हो सकता है इसलिए अब पाक इने ओर्डर देने लग जाता है पाक अपने लोगों को कहता है कि जिन्होंने भी पुराने ऐसे काम किये है इन सब की लीस्ट तुम बना इन सब के वो DNA सैंपल लेने वाले है इसके बाद जो भी सब टीप्स उसके ऑफिसर को आई थी इन सब टीप्स वालों को भी इने पकड़ना है इसके टीम में एक आदमी उसे कहता है तुम यह जो सब कर रहे हो यह illegal है हम ऐसे कैसे सब की DNA नहीं ले सकते पाक उसके बाद जाता है और उसे मारने लग जाता है वो कहता है जैसा मैं कहे रहा हूँ वैसा ही तुम्हें करना है मुझे सिर्फ सेर्यल किलर को पकड़ना है वो मैं कैसे पकड़ूंगा यह मेरा decision होगा इसके बाद थोड़ा टाइम गुजर चुका है बाग को सेर्यल किलर के बारे में पता चल चुका है और यह कीम ही होता है इसके बाद हमें directly intelligence के office में एक meeting चल रही है यह दिखाये जाता है यहाँ पर हमें agent Reidye देखता है इसे order दिये जा रहे होते हैं कि कीम पकड़ा नहीं जाना चाहिए एक national security का concern है कीम ने होंग कॉंग में भी गटवर की थी और उसे बचाने के लिए रीदे ने ही help की थी अगर फिर से इसने कीम को नहीं बचाया तो इसकी job trouble में आ सकती है आज पुलिस यानि के पाक और उसके आदमी कीम को पकड़ने के लिए जा रहे होते हैं इसके पहले पाक सहीज से court order निकाल कर लाता है एजन रीदे भी यहाँ पहुचता है यहाँ पुलिस अल्रेडी आ चुके होती है और intelligence और पुलिस इन दोनों के आदमी एक दुसरे से जगट रहे होते है रीदे अंदर जाता है और कीम को अरेस्ट कर रहा होता है तब ही पाक वहाँ पहुच जाता है पाक केता है कि तुम इसे अंडरेस्ट नहीं कर सकते एक सिरियल किलर है और इसे हमें अरेस्ट करना है पाक के पास कोर्ट ओर्डर होता है तो इसे कोई भी रोग नहीं बाता कीम जब पुलिस का स्टडी में होता है तो उसे बचाने के लिए उसका लॉयर आता है इसका lawyer कहता है कि जब murder हुआ था तब किम इस शहर में था ही नहीं अलग-अलग लोगों के नाम होते था है और कहता है कि इनके साथ वो था पाक फिर कहता है कि इसका DNA हमें मिला है किम का lawyer कहता है कि जिस गाओ के वो लड़की थी उस गाओ में हम farming करते थे उस लड़की नहीं हो सबजी खाई थी इसी वज़े से DNA आ चुका होगा पाक कहता है यह तो सब ठीक है पर हम इसे 48 hours तक रख सकते है इसलिए इसका पूरा फाइदा अब पाक लेने वाला होता है पाक जाते चाती कीम को कहता है तुम्हें कहा लगता है कि मैं एक पागल हूँ मैंने सिर्फ विडियों ने sample मिला है यह कहा था यह सबजी से आया है यह मैंने कभी भी नहीं कहा था याँ confirm हो चुका है कि murder कीम नहीं किया है पाक अब हमने आदमें हो से कहता है यह जो लोग कीम के साथ थे ऐसा वादावा कर रहे है इन सब के तुम records निकालो सब कुस उसे चाही होता है जो lawyer कीम को represent कर रहा था उसके भी bank record निकालने के लिए हो कहता है इसका आदमें पहले मना करना चाता है पर यह पाक को अब डरने लग गया है तो कुछ भी नहीं कर पाता किमकि घर के आसपास जो भी सब security footage है यह सब वो निकालने के लिए बोलता है यह security footage और रिडे ने ले लिया है पाक कहता है कि आसपास बहुत सारे security cams है हम कही ना कही तो उसे ढूणने लेंगे यह सब कुछ security cameras के cd's वेगर लाते है और सब कुछ ढूणने लग जाते है बहुत सारे लोग इस पर काम करने लग जाते है रिडे को पता करना होता है कि पाक कर क्या रहा है पुलिस station में food parcel देने के लिए जो आदमी आता है यह से ओडियो डिवाइस पाक के office में लगा देते है पुलिस station की security cameras भी रिडे देख सकता है अब जल्द ही पाक को security footage में कीम दिख जाता है यानि कि murder जब हुआ था तो कीम इसी शेहर में था यह प्रूव हो जाता है पाक यह सब कीम के lawyer को बताता है अब कीम को वो jail में रख सकता है रिडे के उपर उसके officers का pressure बढ़ जाता है इसे कुछ भी करकर कीम को वहाँ से बाहर निकालना है रिडे फिर पाक की boss के पास जाता है उसे कहता है कि तुम्हें सिरियल killer चाहिए वो कही से भी यह serial killer लाग कर दे सकता है यह दोनों एक deal हाग कर लेते हैं हमने movie के first में देखा था कि कीम के friends होते हैं जिनके साथ वो काम करता है यही एक friend को ढून कर वो police को दे देते हैं पाक को उसका boss order देता है कि कीम को अब उसे छोड़ देना है पाक कहता है इस सब सबूत उसके खिलाफ है हमेर पास strong case है अब हम इससे क्यों छोड़ेंगे उसका boss उसे कहता है कि असलिए serial killer अब पकड़ा जा चुका है और बहुत सारे evidence उसके खिलाफ भी मिल चुके है कि हमें सिरियल killer चाहिए था हमें और कोई भी trouble नहीं चाहिए पाक जब disappointed होकर घर आता है चैन फिर उसे कहता है कि वो North Korea से है चैन कहता है कि अगर तुम चाहो फिर भी तुम कीम का कुछ भी बिगाड़ नहीं सकते तुमारी जो government है intelligence वगरा सब कुछ इसमें मिले हुए है इसे ओफ़र देता है कि अगर किम को उसने लाग कर दिया तो उसे North Korea वो लेकर जाएगा किम के फादर North Korea के king थे और अब वो king नहीं रहे अगर वो फिर से किम को North Korea लेकर गया तो किम को फासी देंगे इसकी बाद पार्क मान नहीं रहा होता पाग जब पुलिस टेशन पर जाता है तब किम को छोड़ा जा रहा होता है किम उस पर हस रहा होता है पाग उसकी कॉलर पकड़ लेता है किम उसे कहता है कितना satisfaction मिलता है जब इसी आदमी को तु मारते हो तुम्हारा पिसला बास भी मेरी वज़े से मरा था उस पागल ने मेरी वज़े से ही suicide की अब पाक उस पर बहुत चीट जाता है, किम को वही मारने लग जाता है, पाक को सब रोकते हैं और किम को ले जाया जाता है अब रीदे ने यह सब situation हैंडल कर ली है, तो उसे promotion मिल जाता है जिस hotel में किम को रखा हुआ होता है, वहाँ पर एक lady agent भी होती है किम के हाथ बंदे होए होते, फिर भी इस agent को injure कर देता है जब रीदे यह सब situation देखता है, तो बहुत ही चीट जाता है, किम को वह बहुत मारता है पाक को अब चैन का call आता है, चैन कहता है कि मैंने तुम्हें कहा था, कि ऐसा ही होगा पाक कहता है कि अब मेरे हाथ में कुछ नहीं रहा, अब वो किम को कुछ भी कर नहीं सकता चैन कहता है कि मैं इसके लिए तुम्हें help कर सकता हो चैन कहता है किम जब Hong Kong में था, तब उसने ऐसे ही एक tape बनाई थी इस tape में वो murder कर रहा है, यह सब दिख रहा है इस tape की location मेंगरा उसे बता देता है, पाक जल्दी से जाता है और यह tape ले आता है अब किम को arrest कर सकता है, नेक सिन में किम को मिलने के लिए American spy आयो होता है South Korea में किम को यही protect कर रहा था, किम के जो father थे यह बहुत बड़ा account समालते थे इस account में America के बहुत सारे पैसे है, account के बारे में सिर्फ किम को पता है अब यह spy इसे पूछ रहा होता है, क्या तुम्हें पता है कि यह पैसे कहा है किम कहता है कि यह सब मेरे mind में है, अगर spy को पैसु की location चाहिए तो इसे किम को protect करना पड़ेगा इसी वज़े से रीदे भी इसे protect कर रहा था अब यह spy किम को अमेरिका लेकर जाने वाला होता है जब यहां से जा रहा होता है, तो यह पाक वहाँ पोच जाता है, किम को arrest कर लेता है पाक किम को कहता है, कि लड़कियों के साथ तुम कुछ कर नहीं सकते इसलिए सब frustration उन्हें मार कर तुम निकालते हो यह सच होता है, तो किम इस पर बहुत इचिर जाता है यह कहता है कि मैं तुमें भी मार डालूंगा अब पाक किम को police station लेकर आता है पाक को उसके boss का गॉलेता है और दुरन किम को छोड़ने के लिए उसे खा जाता है पाक की मर्जी नहीं होती, फिर भी उसे रीदे के पास जाना पड़ता है वो court का order लाने की भी कोशिश करता है पर यह हो नहीं पाता अब पाक और रीदे दोनों बात करे होते अब रीदे इस से कहता है कि अब इस country से चले जाने वाले है अब हमारी यह problem नहीं है पाक कहता है कि यह कही भी जाए यह murder तो करते ही रेने वाला है रीदे को चैन के बारे में पता होता है चैन नहीं पाक को information दी थी इसके बारे में बात करते है रिदे कहता है कि चान के सब आदमियों को किम ने मार डाला था चान को भी उसने बहुत मारा था पर चान बच गया था ये दोनों जब पात कर रहे होते हैं तो किम को अमेरिकन एजेंट लेकर जा रहे होते हैं किम जल्दी से एजन्ट की गण लेता है उसे मार डालता है यह पार्क के पास जाता है और पार्क पर भी बहुत सारी गोलिया वो चलाता है पार्क के लिए एमुलन्स बुलवाई जाती है और किम को अमेरिकन एजन्ट लेकर जाते है किम और अमेरिकन एजन्ट सब गाड़ी मे नहीं है चान उसे नौर्थ कोरिया ही लेकर जा रहा है पर किम के फादर फिर से अब किंग बन चुके है किम को वहाँ भी कोई भी प्रॉलम नहीं आएगा अब हमें बोड में चान किम को लेकर जा रहा है यह दिखता है बोड में जो सब लोग उसके साथ होते हैं यह सब अब चैन के खिलाफ हो जाते हैं किम के लिए काम करने लग जाते हैं किम फिर इसी बोड में चैन को मार देता है अब में प्रेजन दिखाया जाता है मुवी के फर्स में हमने देखा था कि पाक होंग कॉंग में है यानि किम ने उसको मारा था पर पाक बज गया था पाक को अमेरि से साउथ कोरिया आ जा सकता है पाक उसके नीज पर गोली चला देता है किम कहता है कि यह तुम क्या करे हो मैं बहुत इंपोर्टन्ट हूँ मैं सब अकाउंट जगरा सबकी इंफॉर्मेशन दे सकता हूँ पाक कहता है कि मुझे इससे फरक नहीं पड़ता किम गिडिरान लग देता है कि एजन्ट चीर जाता है कि यह तुमने क्यों किया मैं तुम्हें सिर्फ उसे बचाने के लिए कहा था पाक कहता है तुम्हें क्या लगता है कि वह सब अकाउंट्स रियल है यह चाइनिज गवर्मेंट के पास थे यह सब पैसे उन्होंने बहुत पहले ही ले लिए तुम्हाना टाइम वेस्ट कर रहे थे अब पाक बदला लेता है और वहाँ से चला चाता है यहीं मूवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सरी एसी मूवी लेकर आता रहे तो तू प्लीज चैनल को स सब्सक्राइब पर दीजे और बेल नोटिफेशन आकान दबाना में मत भूले यहीं कि आपको सब मूवी मिलती रहे हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं मूवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आपने आपका ख्याल रखिये